आपने भी अगर मन बना लिया है कि आप भारत और पाकिस्तान के बीच इस साल टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप का पहला मुकाबला मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में बैठ करके देखना चाहते हैं तो आपको अपनी जेब बड़ी ढीली करनी पड़ सकती है। जी हां, आपको एक टिकट की कीमत लगभग एक लाख रुपए तक भी चुकानी पड़ सकती है और ऐसा निश्चित नहीं है कि आप एक लाख रुपए देने को तैयार हो और उसमें आपको टिकट भी मिल जाए, क्योंकि अभी दो दिनों का प्री सेल जारी किया गया था टोटल पैंतालीस मुकाबलों के लिए और इन पैंतालीस मुकाबलों के लिए लगभग दो लाख टिकट सिर्फ एक दिन में बिक गए। और सबसे खास बात तो यह रही कि भारत पाकिस्तान का जो मुकाबला तेईस अक्टूबर को खेला जाना है, उस मुकाबले के साठ हजार टिकट पांच मिनट के अंदर में सोल्ड हो गए। यानी सोचिए कि किस तरीके से उत्साह चरम पर है और किस तरीके से जो फैंस हैं वो मैदान पर जाकर मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में भारत पाकिस्तान का चीर प्रतिद्वंदिता वाला मुकाबला देखना चाहते हैं। तो ऐसे में टिकट्स तो सोल्ड हो गए हैं और अब आई सी सी ने यह कहा है कि जो वी I P seats होंगी, कुछ ऐसे सीट जो कि कहीं ना कहीं बचा करके रखे गए होंगे, उन सीटों को अगर आप खरीदना चाहेंगे तो उसके बाद जब भी उसकी प्रक्रिया शुरू होगी टिकट खरीदने की, तो आपको लगभग बारह सौ डॉलर यानी लगभग नब्बे हजार से एक लाख रुपए तक खर्च करने पड़ सकते हैं सिर्फ एक सीट के लिए, अगर आप भारत पाकिस्तान का मुकाबला देखना चाहते हैं। तो देखिए कि पिछले वर्ल्ड कप में भारत को हार का सामना करना पड़ा, चौबीस अक्टूबर को मुकाबला हुआ था। इस बार तेईस अक्टूबर को दिन है संडे, उस दिन मुकाबला है, सभी लोग छुट्टी में होंगे, लेकिन मैदान में मैच देखने का जो आनंद है वही लोग उठा सकते हैं जिन्होंने टिकट अभी तक खरीद लिया है। लेकिन कहीं ना कहीं देखना होगा कि अब जो है टिकट किस तरीके से कोई और भी जुगाड़ बना करके क्या टिकट लिया जा सकता है, क्या टिकट जो है वो आई सी सी उपलब्ध कराएगा। जो दर्शक चाहते हैं क्रिकेट देखना, भारत पाकिस्तान के बीच की जो राइवलरी है उसको देखना चाहते हैं, तो क्या उनके लिए टिकट उपलब्ध होगा, भले ही महंगे दामों पर हो, क्योंकि बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं कि महंगे दामों पर ही सही टिकट तो मिले कम से कम। आपको बता दें कि तेईस अक्टूबर को भारत अपने अभियान की शुरुआत करेगा और वर्ल्ड कप में भारत के ग्रुप में भारत के अलावा पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, साउथ अफ्रीका है और उसके अलावा देखें तो ग्रुप ए और ग्रुप बी से जो विनर और रनर अप होंगे वो भी शामिल हो जाएंगे भारत के ग्रुप में। तो आसान मुकाबला नहीं होने वाला है, लेकिन शुरुआत भारत पाकिस्तान के मुकाबले के साथ करेगा और वहां पर टिकटों की बिक्री जिस तरीके से हुई है इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि रोमांच अभी से ही सिर चढ़कर बोल रहा है प्रशंसकों के। आपका क्या कहना है इस खबर पर, आप हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।